नमस्कार भक्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में अगर आपको प्रेम में सफलता नहीं मिल रही है आपको चुपाए करके इसे पा सकते हैं इसके लिए तंत्र मंत्र का सहायदा ली जा सकती है जी हां ऐसे तंत्र अपनाने चाहिए जिससे किसी विव्यक्ति को नुकसान न हो अधिक शक्तिशाली शाबर मंत्र बहुत प्रभावशारी होते हैं क्योंकि ये अपने आप में सिद्ध किये हुए मंत्र होते हैं कुछ ऐसे मंत्र हैं जिनसे आपको मनवांचित फल मिल जाता है आज आपको बताएंगे कुछ ऐसे ही मंत्र और उपाए जिनके प्रयोग स आप अपनी कामना को पूरा कर सकते हैं, आपके काम में आ रहे ही बाधा को दूर कर सकते हैं। आज आपको बताते हैं ऐसे ही वशी करण मंत्र के बारे में जी हाँ तो ध्यान से देखिए हमारे इस वीडियो को, सब्सक्राइब कर लिजे हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजे जिससे कि आपको नए वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे इस मंतर को अगर आप विधी पूर्वक करेंगे तो पसंद की जा रही इस्तरी उसे आप तुरंत अपने वश में कर लेंगे जी हाँ इसे इस्तरी शाबर मंतर कहा जाता है इस मंतर का प्रयोग गुरुवार के दिन आपको करना है गुरुवार के दिन शाम के समय घर पर एक स्थान चुन लें और उसके बाद उस स्थान पर आसन लगा कर बैठ जाएं उसके बाद आपको ये मंतर अपने सामने लिखना है और आपको क्या करना है एक डिब्बी में थोड़ा सा नमक लें और उस पर डब्ब के ऊपर जो है वो धकन लगा रहने दें जी हाँ आपको जो नमक लेना है आपको साधा नमक नहीं लेना है आपको सेंधा नमक लेना है इस तरह से आप देख सकते हैं सेंधा नमक का इस्तमाल करना है आपको और उसके बाद आपको उसके ऊपर डब्बी के उपर ऐसे इस तरह से धक्कन को लगा देना है और इसे अब आपको बंद करके किसी सुरक्षित स्थान पर रख देना है अब आपको इस मंतर से 29 दिनों तक जी हां 29 दिनों तक सिर्फ इसे 7 बार अभिमंतरित करना है जिस समय पहली बार ये मंत्र मंत्र आप करेंगे, आप याद रखें, एक दिन भी इसे तोड़े नहीं, आपको 29 दिन तक ये उपाय करना है, मंत्र में आपको ओम नमो भगवते नमहा का मंत्र का जाप करना है, और याद रखना है कि ये इसको आप बिल्कुल भी बीच में एक बार भी एक खंडित न हो, ये आपको पूरे 29 दिनों तक करना है, उस महिला का नाम, उस महिला का फोटो अपने दिमाग में रखते हुए, उसके बारे में ध्यान करते हुए, आपको ये मंत्र ये उपाय करना है, 29 दिन बाद आपको ये नमक, उस मंचाही इस्तरी को किसी भी तरह से उसके खाने मे मिला कर खिला देना है वो महिला आपकी तरफ आकरशित होने लगेगी बशी भूत होकर आपकी तरफ खुद बखुद चली आएगी और आपको बता दें जिस महिला को आप पसंद करते हैं अगर आपने उसे ये नमक खिला दिया तो वो महिला आपके ओपर मर मिटेगी जी हाँ, जैसा आप चाहेंगे वैसा वो करेगी, आपकी दीवानी हो जाएगी, याद रखें ये मंतर सच्चे प्यार को पाने के लिए उपयोग किया जा सकता है किसी भी गलत धारणा के लिए गलत तरीके के लिए आप इसका उपयोग ना करें जीवन में इसकी वजे से खुशियां आई हैं तो अगर आप इसे करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं. या पिर आप हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं हम आप के लिए उपाय कर देंगे ऐसे ही दोस्तों आप हमारे विडियो को देखते रहिए धन्यवाद दोस्तों